असकार दोस्तों मैं मंजू हलदवानी उत्राखंट से दोस्तों अभी बसंत का मौसम चल रहा है चारों तरफ फूली फूल खिल रहे हैं और इस समय जो है प्रकरती में बहुत ज़्यादा चैन जाता है जो प्लांट हमारे डॉर्मेंसी में होते हैं उनमें नएने सूर्स आने लग जाते हैं और जो भी प्लांट हमारे डिवाइड होने वाले होते हैं जिनके मदर प्लांट से बेबी प्लांट बनने वाले होते हैं तो बहुत तेजी से बनते हैं इस समय मदर प्लांट से बेबी प्लांट सबसे पहला खुबशूरत प्लांट जो मुझे भी बहुत पसंद है और मेरे ख्याल से सभी को पसंद होगा तो यह जर्वेरा है जर्वेरा बहुत sara कलर में आता है और इस समय इस प्लांट के एक से अनेक प्लांट बहुत सानि से बन जाते हैं क्योंकि दोस्तों ये plant जतनी ज़्यादा flowering करेगा उतने ज़्यादा इसके अंदर suits पैदा होते हैं उतने ज़्यादा इसके plant बनते हैं तो जो भी color आपके पास नहीं है आप कीसी friend किया देखा है वहां से लाग सकते हैं या एक से अनेक क्योंकि ये plant जो होता है कभी-कभी बह तो वो प्लांट जरूर चल जाते हैं मरेंगे नहीं और एक आध दिन जोड़े इसके पत्ते जुकी रह सकती है छाया में रखेंगे तो नया प्लांट आसानी से बन जाता है तो जर्वेला को आप डिवाइट करिए बहुत सारे प्लांट इसके बन सकते हैं मैं आपको फूलों पताया था इस्पाटर प्लांट ऐसा है जिसके अंदर बहुत जल्दी रूट बांड नहीं होता है नहीं तो इस्पाटर प्लांट मैंने ये प्रॉब्लम देखी है कि बहुत जल्दी रूट बांड होता है और फिर प्लांट को हटा के छोटे से नया प्लांड बनाना गर्मियों में धेरों फूल ये प्लांट आपको देगा तो इस प्लांट में देखिए जैसे ये प्लांट है इससे हम कई प्लांट बना सकते हैं ये देखिए एक प्लांट ये ये डिवाइड होता है इसको आसानी से नए प्लांट बन जाते हैं तो इस पाली पैराइटी अग को भगाने के लिए और भी कई तरह उपयोग होता है तो इसे की जो है लेमन टी बनती है बहुत अच्छी खुश्बू आती इसके पत्तों को रफ करने से तो इसमें भी बहुत सारे प्लांट बनते हैं इसमें तो कोई भी एक छोटा से इस्टिक आपको मिल जाया तो इसमें ज ठंड पढ़ने जाती है तो इन प्लांट को थोड़ी परिशानी होती है दोस्तों यह रिवन ग्रास है रिवन ग्रास की वराइटी बहुत ज़्यादा इसमें प्रडूश करेगी बेबी प्लांट तो इसको भी अलग करके एक नया प्लांट बना चाहें क्योंकि यह इतना पप को निकाल कर हम जो हैं नया प्लांट बना सकते हैं तो इसने प्लांट बहुत सारी वराइटी आती है चाहे आपके पास यह हो यह वाली जिसमें गोल्टन इस्टिप होती है यह वाली हो या फिर जो डॉर्फ वराइटी वाले हो सब मैं देखिए कर साइड से छोटोटे बेवी प्लांट बनी होंगे दोस्तों यह पीस लिली का प्लांट है पीस लिली का प्लांट गर्मियों में बहुत खूशर प्लांट होता है इसमें वाइट कलर का फ्लावर आता है तो गर्मियों में धीरा फूल चाहिए होते हैं इंडोर भी रखा जाता है इस प्लांट को तो इसमें भी जो है बेवे प्लांट प्रड्यूस होते हैं इस समय, साइट से जो बिलांट बनते हैं, ये देखिए, एक को तोड़ कर निकाल कर जिसमें थोड़ी सी जड़ा आ जाए, इससे नया प्लांट हम बना सकते हैं, दूस्तों ये जो दिखा रहे हैं, आपको बहुत स सारे इस समय जो होते हैं, साइट से प्लांट निकलते हैं, तो उन से नया प्लांट बनाने का बहत्रीन समय होता है, ये प्लांट नर्सरी में थोड़े महंगे मिलते हैं, तो ये भी बेराइटी आपके पास है, इसको एक्सेंज करके आपने कलेक्शन को इस से बढ़ा सकते ह तो इस plant को भी इस समय जो है divide के व्तियार के जाता है नया plant यह देखिए इसे ट्राइ कलर कहते यह भी केलिथिया की variety है इसे भी नया plant इसमें बन सकता है इसमें भी एक plant को निकाल के कर आप नया plant बनाएंगे तो बहतरी तरह चल जायेगा और कुछी दिन में आपका यह पॉड भाप भी बढ़ जाएगा अई दोस्तों यह कैनलीनी के प्लांट कैनलीनी की बहुत सारी वायटी आती हैं तो इनकी डॉर वायटी भी आज कर आने लग गई हैं यह देखिएror यह कैलर की डॉर वायटी है मेरे पास तो इसकी प्लांट जू है छोटे में ही blooming करने लग जाते हैं तो इनके भी side से बहुत सारी plant बनते हैं इस समय तो इनसे भी हम कहीं से भी एक नया plant इस समय लेकर बना सकते हैं यह daily है इस पर भी देखिए इस करें के आ रहे हैं इसको निकाल कर अगर आगर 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 किसी जो ये फ्लावर दिख रहे हैं बड़े-बड़े कैवेंज जिससे हो जाते हैं बहुत बड़े हो जाते हैं डॉर्मेंसी थी इसलिए मैंने इसको किसी चीज के स्टेट के नीचे रख रखा था तो ये जो है अब बहुत सारे प्लांट त्यार कोंगे इसमें से साइड से एक प दे सकते हैं बहुत सुन्दर लगेगा और वैसे भी अपने घर में रखने के लिए प्लांट बहुत अच्छे होते हैं बहुत लोग केर में चलते हैं ज्यादा पानी नहीं मांगते हैं तो इनसे भी हम इस समय नया प्लांट बना सकते हैं जो कि डिवाइड होते हैं दूस्त को डिवाइट जरू करिए इसी तरह से ये देखिए देखिए दोस्तों ये फॉक्षल फर्न है इसको भी डिवाइट करके इस समय हम इसका नया प्लांट बनाएंगे तो मदर प्लांट बहुत अच्छी खुराक मिलेगी और जो बेबी प्लांट बनते हैं वो और जादा भी वेराइटी से इस समय नया प्लांट आसाने से बन जाता है कुछी बस एक थोड़ इसी भी दो-चार बीस में रूट से आ जाएं एक साइट से बेबी प्लांट को निकाल कर किसी दूसरे गंबले में लगा देंगे तो कुछी दिनों में एक नया प्लांट आपके पास ब गजानिया हैं गजानिया के जो होते हैं प्लांट बहुत ज़्यदा डिवाइड होते हैं इस समय इसके भी हम नये प्लांट बना सकते हैं अगर सही तरह से कियर करते हैं तो कई लोग इसको घर्मियों में बचा ले जाते हैं तो दोस्तों आज मैंने आपको बहुत सारे प्ल वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार.